Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter EveryDay. तो डियर फ्रेंड, आज हम बात करेंगे कि B.Ed बेहतरीन पढ़ाई आपको कैसे करनी है and how to focus on study. जैसे कि अभी एग्ज़ाम का टाइम चल रहा है, यूँ कहें कि एग्ज़ाम का सीजन चल रहा है। कुछ यूनिवर्सिटीज़ में B.Ed का एग्ज़ाम हो चुका है और कुछ यूनिवर्सिटीज़ में एग्ज़ाम चल रहा है और कुछ बच्चों का एग्ज़ाम अभी आने को है। 10 से 15 दिन का टाइम है, कहीं पे 10 दिन का टाइम है, कहीं पे 8 दिन का टाइम है, है ना। और कुछ स्टूडेंट्स की डेट आने वाली है B.Ed की। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि एग्ज़ाम का सीजन चल रहा है और यहाँ पे अब जो बच्चे हैं, जो स्टूडेंट्स हैं, वो काफ़ी स्ट्रेस में हैं। प्रॉब्लम उनकी ये है कि जैसे कुछ स्टूडेंट्स जो अपने बिजी लाइफ के कारण जो है पढ़ाई नहीं कर पाए, या हाउस वाइफ हैं जो पढ़ाई नहीं कर पाए, या किसी भी कारणवश आपकी पढ़ाई नहीं हो पाई है। तो अभी जो आपके पास एग्ज़ाम के लिए टाइम बचा हुआ है 10 से 15 दिन, मान लीजिए कि आपके पास you have only 15 days now, ठीक है, 15 दिन बचे हैं। तो अभी आपको इन 15 दिन में अपना कंप्लीट Syllabus कैसे करना है, पूरी पढ़ाई कैसे करनी है, तैयारी कैसे करनी है, हम इस पॉइंट पर बात करेंगे। देखिए, 15 दिन के अंदर पूरा Syllabus कंप्लीट करने के लिए अपना पूरी तैयारी कर, देखिए B.Ed कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है। B.Ed is a very easy and interesting, ठीक है, बस थोड़ा सा टाइम चाहिए उसको और आप बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दे पाएंगे। 15 दिन में पूरा Syllabus कंप्लीट करने के लिए, पूरी पढ़ाई कंप्लीट करने के लिए उस लेवल का उस लेवल का आपके पास मटेरियल भी तो होना चाहिए कि ऐसा मटेरियल जो आपको 15 दिन में पूरा Syllabus कंप्लीट करा दे। ऐसा मटेरियल होना चाहिए जो 15 दिन में आपकी पूरे एग्जाम की तैयारी करा दे। ऐसा मटेरियल आपको जुटाना पड़ेगा, तभी आप 15 दिन में या 10 दिन में या 8 दिन में अपना बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं फर्स्ट पॉइंट की। जैसे पहला पॉइंट हमारा कहता है कि अवॉइड एक्स्ट्रा Syllabus और थिंग्स, यानी कि बच्चे जो है वो एग्ज़ाम के भय से, डर से बहुत सारी चीज़ें जुटा लेते हैं। जैसे कि अलग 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 राइटर की पब्लिकेशन की बुक्स हो गई है ना, या इजी नोट्स हो गए, या बच्चे ने क्या किया अपना भी पूरा अपने अकॉर्डिंग नोट्स तैयार कर रखे हैं, प्लस बुक्स भी पढ़ रहे हैं, प्लस इजी नोट्स भी पढ़ रहे हैं। अब सोचते हैं कि बस सारा कुछ पढ़ लिया जाए। अगर आपके पास 15 दिन है तो उसके लिए अब आप अगर एक्स्ट्रा चीज़ें पढ़ेंगे, अगर आप एक्स्ट्रा Syllabus पढ़ने की कोशिश करेंगे, एक्स्ट्रा थिंग्स को, एक्स्ट्रा चीज़ें जुटाएंगे, तो 15 दिन में कंप्लीट नहीं हो पाएगा, 10 दिन में कंप्लीट नहीं हो पाएगा। उसके लिए आपको चाहिए कि एक वैल्यूबल बुक या इजी नोट्स या जो भी आप ऑनलाइन सोर्स है उसको आप चुनिए और उसी से पूरी तैयारी करें।
एग्ज़ाम के टाइम पे या बिल्कुल आठ दस दिन पहले आप इधर उधर अगर भागते रहेंगे, भटकते रहेंगे एग्ज़ाम के डर से, तो फिर तैयारी नहीं हो पाएगी, आपकी परफॉर्मेंस ख़राब हो जाएगी। इसलिए एक्स्ट्रा थिंग्स और एक्स्ट्रा Syllabus को आप अवॉइड करें। सेकंड पॉइंट आपके पास बहुत ही कीमती पॉइंट है, फिक्स टाइम। फिक्स टाइम का मतलब ये नहीं है कि टाइम टेबल बनाए, टाइम टेबल नहीं बनाया जाता है। पढ़ने वाले बच्चे के लिए टाइम टेबल का है उसको तो जब भी टाइम मिल रहा है उसको अपना बस पढ़ाई करना चाहिए, है ना। तो यहाँ पे मैं टाइम टेबल बनाने की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं ये कह रहा हूँ कि आपको टाइम फिक्स करना पड़ेगा। आपके पास जितना भी टाइम बचता है आप उसको पढ़ाई पर फोकस करें और ये तय करें कि आपके पास दिन कितने बचे हैं। आपके पास दिन कितने बचे हैं, दस बचे हैं, पंद्रह बचे हैं, बीस बचे हैं, पच्चीस बचे हैं, तीस बचे हैं। दिन आपके पास बचे कितने हैं और आपके पास सब्जेक्ट कितने हैं। मान लीजिए you have five subjects and you have only thirty days. पाँच दिन है, तीस, पाँच सब्जेक्ट हैं आपके पास, या तीस दिन है, या पाँच सब्जेक्ट हैं, बीस दिन मान लेते हैं, है ना। तो अब एक सब्जेक्ट को कितना टाइम चाहिए? एक सब्जेक्ट को आपके पाँच चक्कू बीस, यानी कि एक सब्जेक्ट आपका माँगता है चार दिन। तो अगर एक सब्जेक्ट चार दिन मांग रहा है तो उस एक सब्जेक्ट को चार दिन के अंदर खत्म करना है, ऐसा आपको निर्णय लेना पड़ेगा, ऐसा आपको करना भी पड़ेगा कि, कि कुछ भी हो जाए हमें चार दिन के अंदर एक सब्जेक्ट को फिनिश करके रख देना है और उस चार दिन के बीच आपको दूसरा सब्जेक्ट छूना भी नहीं है, टच भी नहीं करना है। उसको इतने अच्छे तरीके से मजबूत कर लीजिए कि जब जिस दिन आप एग्जाम देने जाएं उस दिन बस केवल उसको रिवाइज करना पड़े, उससे पहले उसको पढ़ने की आवश्यकता आपको ना पड़े, ठीक है। तो ये टाइम आपको फिक्स करना पड़ेगा कि आपके पास अगर आठ दिन बच रहे हैं तो एक सब्जेक्ट को हम कितने दिन दें, अगर दस दिन बच रहे हैं तो एक सब्जेक्ट को हम दो दिन ही दे पाएंगे और दो दिन में हमें पूरा सब्जेक्ट खत्म करना पड़ेगा, चाहे वो हमारे पास बुक्स हो, इजी नोट्स हो, ऑनलाइन सोर्स हो, जो भी हो, लेकिन हमें दो दिन के बाद उस सब्जेक्ट को आंख उठा करके नहीं देखना है। इस तरीके से आपको टाइम फिक्स करना पड़ेगा, चाहे आप बिजी हो, आप जॉब करते हो, आप हाउस वाइफ हो, जो भी हो, आप अपना टाइम फिक्स कीजिए, तभी आप बेहतर तैयारी कर सकते हैं। थर्ड पॉइंट की बात करता हूँ, सोर्स की बात कर लेते हैं कि आपके पास सोर्स क्या है। आप बुक्स से तैयारी कर रहे हैं, पेपर देखिए चाहे ऑब्जेक्टिव हो या सब्जेक्टिव हो, ये जो रूल मैं बता रहा हूँ उस सब पे लागू होता है। आज जो इजी नोट्स आते हैं, ठीक है, इजी नोट्स में जो क्वेश्चन बैंक होता है हमारा, वो प्लानर का भी आता है, पवन का भी आता है, इजी नोट्स के नाम से भी आता है। लेकिन यहाँ पे एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि पता नहीं कैसे उल्टा सीधा छाप देते हैं, इनमें मिस्टेक्स बहुत हैं, गलतियाँ बहुत हैं, तो उनसे आपको अवेयर रहना है।
और उन गलतियों से बचना है, ठीक है। और जो भी सब्जेक्ट आप पढ़ें उसके लिए आप ऑनलाइन माध्यम जरूर ढूंढें आजकल, ठीक है। और जो भी सब्जेक्ट पढ़ें, जैसे मान लीजिए आप ईवीएस की तैयारी कर रहे हैं या आईसीटी है आपके पास या पैडागॉजी सब्जेक्ट है, तो जितना ज़्यादा से ज़्यादा ऑनलाइन आपको मिल सके ऑनलाइन पढ़िए, क्योंकि ऑनलाइन में मिस्टेक्स बहुत ही रेयर केस में होती हैं, बहुत ही कम चांसेज होते हैं मिस्टेक्स होने के। और इजी नोट्स वगैरह में या प्लानर जो है, मैं कहूँगा प्लानर तो बहुत ही ज़्यादा मिस्टेक है, इसमें बहुत सारी गलतियाँ हैं, इसको तो बिल्कुल टच ना करें। और तो इस तरीके से आप ऑनलाइन सोर्स को ज़रूर ढूंढिएगा और जहाँ से भी पढ़िए ऑनलाइन पढ़िए, क्योंकि ऑनलाइन में मिस्टेक्स बहुत कम होती हैं, ठीक है। तो ये आप जैसे कि अब पर्यावरण की ईवीएस की बात करें, आप चाहे आगरा से हो, कानपुर से हो, लखनऊ से हो, अगर पेपर ऑब्जेक्टिव होना है तो ईवीएस की पूरी प्लेलिस्ट हमारी बनी हुई है, आईसीटी की पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है, अगर आप उनको, उनको भी देख लेंगे तो कंप्लीट हो जाएगा। पेडागोजी सब्जेक्ट की बात करें तो पेडागोजी में जैसे कि आपका पाठ्यक्रम से रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे आपको, है ना, पाठ्यक्रम से रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे, आपके सूक्ष्म शिक्षण से रिलेटेड क्वेश्चन आपको हर पेडागोजी सब्जेक्ट में मिलेंगे। तो ये कुछ ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो कॉमन होते हैं, इनको आप तैयार कर लीजिए। आपको देखना यह है कि किस तरीके से क्वेश्चन आएंगे, क्या पूछा जाएगा, उन्हीं के बेस पे पूरा तैयारी कीजिए। फोर्थ पॉइंट पे मैं कहना चाहूँगा कि अगर आपको कहीं से प्रीवियस ईयर मिलता है तो एक बार प्रीवियस ईयर पर नज़र जरूर डाल लीजिए, तो उससे आपको पता लग जाएगा कि किस तरीके से क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। जैसा कि मैं बात कर रहा था सूक्ष्म शिक्षण पाठ्यक्रम से रिलेटेड क्वेश्चंस की, तो ऐसे क्वेश्चंस जरूर रट लीजिए, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट क्या हंड्रेड परसेंट आपको मिलेंगे ही मिलेंगे, ठीक है। पेडागोजी सब्जेक्ट हो या जैसे कि आप अगर आईसीटी का पेपर होगा आपका, उसमें भी मिलेंगे, ईवीएस में भी मिल सकते हैं। तो ऐसे कॉमन क्वेश्चंस देखिए और प्लस अपना टाइम फिक्स कीजिए कि कितने टाइम में हमें कितना पढ़ना है। अगर आपने ये नहीं किया, अगर आपने इस पॉइंट पर फोकस नहीं किया, then आप जो है बेहतर परफॉर्मेंस एग्जाम में नहीं दे पाएंगे, है ना। टाइम फिक्स करिए, कितने दिन बचे हैं, कितने सब्जेक्ट हैं, उनको बांट लीजिए। उस टाइम के अंदर आपको वो सब्जेक्ट खत्म करना है, दोबारा उसकी तरफ आंख उठा के नहीं देखना है, ठीक है। चाहे आप बुक, बुक इजी नोट से पढ़िए या ऑनलाइन सोर्स से पढ़िए, ठीक है। एक्स्ट्रा चीज़ें आपको हटा देनी है और इस पंद्रह आपके पास जो भी टाइम बचता है, दस दिन, पंद्रह दिन, बीस दिन, आप बहुत बेहतर कर पाएंगे, है ना। बच्चे मेरे इस चैनल से पढ़ करके आपको मैं बता दूं कि जो है एक एक दिन में, दो दो दिन में उन्होंने बहुत ही बेहतर परफॉर्मेंस दी है और जो है कि बहुत अच्छा कर पाए हैं। आप भी कर सकते हैं अगर आप चैनल से जुड़े हैं और प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप पूरी प्लेलिस्ट देख लीजिए। पेडागोजी सब्जेक्ट भी हम करा रहे हैं तो वो भी आप देख लीजिए पूरी प्लेलिस्ट बैठ करके। अगर आपके पास पूरा कोई पक्का सोर्स नहीं है, फालतू की चीज़ें आप पढ़ रहे हैं तो उसको अवॉइड कीजिए और चैनल पर प्लेलिस्ट बनी हुई है, उस पूरी प्लेलिस्ट को देख डालिए। ईवीएस, आईसीटी या चाहे आप आगरा से हो, knowledge curriculum, assessment for learning, creating school, सारा कुछ मैंने कराया हुआ है। जो भी चीज़ें कम है वो आपके एग्जाम तक कंप्लीट करा दी जाएंगी। पूरी पूरी प्लेलिस्ट देख डालिए, आपका काम हो जाएगा, भागने भटकने की आवश्यकता नहीं है। क्लास कैसी रही कमेंट करके बताइए। Thank you, मिलते हैं बहुत जल्दी नई क्लास के साथ।